तो कक्षा दस के सभी विद्यार्थियों, आज मैं आपको साइंस का एक ऐसा पेपर बताऊंगा कि सत्तर नंबर बिल्कुल चुटकियों में आ जाएंगे। चलिए वही प्रश्न बताऊंगा जो परीक्षा में आ रहे हैं।
विभवांतर का मापक यंत्र है वोल्टमीटर। पादप में जाइलम उत्तरदायी है जल के वहन के लिए। दो तंत्रिका के कोशिका के मध्य खाली स्थान को सिनेप्स कहा जाता है। नर युग्मक और मादा युग्मक में संलयन की क्रिया निषेचन कहलाती है। विद्युत धारा का एस आई मात्रक आपका एम्पियर होगा। ठीक है, पारितंत्र में ऊर्जा का प्रवाह सदैव एक देशिक होता है। चलिए यहाँ से अपन देखते हैं, ये आप तो बढ़िया से कंप्लीट करो है ना भैया, यहाँ से आप तो बढ़िया से कंप्लीट करोगे तो अच्छे नंबर आपको आएंगे ही आएंगे। वे अभिक्रिया जिनमें उत्पाद के निर्माण के साथ साथ ऊष्मा भी उत्पन्न होती है, ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कहलाती है। जब एक जल एक क्या है, उदासीन ऑक्साइड है। धातुएं प्रायः ऊष्मा और विद्युत की सुचालक होती है। पौधों में केवल रासायनिक समन्वय होता है। मादा और गर्भस्थ शिशुओं के बीच जैविक संबंध स्थापित करने वाला ऊतक प्लेसेंटा कहलाता है। मेंडल ने वंशानुगति के नियमों का प्रतिपादन किया। ठीक है भैया, यहाँ से देखिए ये क्वेश्चन नंबर आपका दो है और बढ़िया से आप तो कंप्लीट करिए, बढ़िया से मेहनत करिए, आपको अच्छे अंक प्राप्त कराने के लिए मैं आपके साथ हमेशा तैयार हूँ। चलिए तो आगे बढ़ते हैं।
विद्युत की सुचालक आधातु का नाम बताना है। देखिए आधातु पूछा है, धातु नहीं पूछा है ना, तो ऐसी विद्युत की सुचालक आधातु है आपकी ग्रेफाइट। क्या है? ग्रेफाइट। दूसरा है आपका रक्त का थक्का बनना, रक्त का थक्का बनना, ये किसके लिए कौन उत्तरदायी होता है? प्लेटलेट्स इसका उत्तरदायी होता है। स्वपरागण हमारा द्विलिंगी पुष्पों में ही होता है, एक लिंगी पुष्पों में परपरागण होता है। लिंग गुणसूत्र, लिंग गुणसूत्र जो है लिंग निर्धारण के लिए उत्तरदायी होता है। उत्तल दर्पण, उत्तल दर्पण पश्च दृश्य दर्पण के रूप में जिसको विनीता मिलती है। जरा दूरदर्शिता द्विफोकसी लेंस हो गया इतना। चलिए तो आगे बढ़ते हैं और अगला देखिए यहाँ से। ठीक है भैया, आप तो बढ़िया से कंप्लीट करना, अच्छे से तैयारी करना है ना भैया। चलिए आगे बढ़ते हैं और है, अब है आपका एक वाक्य में उत्तर। जब किस जब किसी यौगिक से ऑक्सीजन संयुक्त होती है तब वहां अभिक्रिया क्या, ग्रेफाइट, सॉरी जब कोई यौगिक से ऑक्सीजन संयुक्त होगी तो उसे हम कहेंगे अपचयन। और उपचयन कैसे कहेंगे? जब ऑक्सीजन का ह्रास, ऑक्सीजन का ह्रास जब होगा ना तो वो उपचयन कहलाएगी। पारे की मिश्र धातु क्या कहलाती है? पारे की मिश्र धातु कहलाएगी अमलगम।
ठीक है भैया। तो मनुष्य में आयोडीन की कमी से होने वाला रोग घेंगा। पराग कोश से पराग कणों का वर्तिकाग्र तक पहुंचने की जो घटना है उसे हम परागन कहते हैं, परागन, ठीक है। लेंस की क्षमता के लिए सूत्र तथा मात्रक भी लिखिए। लेंस की जो क्षमता का फॉर्मूला है वो है P equal one by F metre में। अंतरिक्ष यात्रियों को आकाश कैसा दिखाई देता है? उन्हें काला दिखाई देता मेरा भाई। हो गया। चलिए अब क्वेश्चन नंबर ये फोर है, इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों का है। ये देखिए यहां से हो गया, स्क्रीनशॉट ले लो तुरंत, ठीक है भैया। अब है सत्य असत्य। मनुष्य में दोहरा परिसंचरण होता है क्या? बिल्कुल सत्य बात है। दूरदृष्टि दोष को दूर करने के लिए उत्तल लेंस का उपयोग करते हैं, सत्य है। अमोनिया क्लोराइड को जल में घोलने पर विलयन ठंडा हो जाता है, ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है, ये आपका असत्य रहेगा, ठीक है। घरेलू घरेलू परिपथ में प्रत्यावर्ती धारा प्रत्यावर्ती धारा प्रवाहित तो जो धारा है वो प्रत्यावर्ती धारा होती नहीं, वो होती है दिष्ट धारा, उसे अपन डी सी करंट कहते हैं। तो ये आपका चौथा जो है ये आपका असत्य रहेगा। लिटमस, लिटमस एक प्राकृतिक सूचक अम्ल क्षार है, तो ये आपका लिटमस जो है ना वो क्या है आपका सत्य बात है। और यहाँ पर उष्मीय अपघटन की अभिक्रिया बिल्कुल राइट बात है, ये उष्मा उष्मा क्षेपी अभिक्रिया का ही उदाहरण हो गया भैया। उष्मा शोषी का आया समझ में नहीं आया इतनी चीजें। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, ये हमारे इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे लेंगे बढ़िया से स्क्रीनशॉट इसका। अब क्वेश्चन नंबर जो आपका छह है, यहाँ से आपके दो दो नंबर के क्वेश्चन शुरू होंगे और ये क्वेश्चन का सॉल्यूशन मैं आपको अगले वीडियो में दूंगा, क्योंकि कल तक बच्चे कोचिंग में है ना। देखिए ये कोचिंग है अपनी, इसका रिजल्ट देख लीजिएगा, गए साल का रिजल्ट है। आप यदि चाहते हो कि ऐसे ही आपको नंबर आए तो जो बता रहा हूं ना उसको आप कंप्लीट करो। A B C D E F छह पेपर आपको दे रहा हूं। मेरी इच्छा ये है कि अब की बार नब्बे के पार, ठीक है। तो अब की बार मोदी मोदी नहीं, अब की बार नब्बे के पार करना है अपने को, है ना भैया। अपन क्योंकि टेंथ में है, अपने को टेंथ से मतलब है। यहाँ से देखिए, ठीक है, ये देखिए, है ना, ये अस्सी परसेंट नब्बे परसेंट, यदि आप अस्सी परसेंट चाहते हो तो चार पेपर करना है, और यदि आप नब्बे से ऊपर जाते हो छियानवे संतानवे अंठानवे तो आपको छह पेपर करने पड़ेंगे। बढ़िया, भले आप अलग से पढ़ो, इंपॉर्टेंट पढ़ के समझ लो, मैं कह रहा हूँ जो कर लो बस, ठीक है। पर यहाँ से देखिएगा बढ़िया से इसका सॉल्यूशन आपको मैं कल कोचिंग में जो अच्छे उनको भी कवर करवा रहा हूँ, जो उनको पढ़ बता रहा हूँ वही आपको, ठीक है। तो वो जैसे कवर कर लेंगे मैं आपको उसका पी डी एफ आपको प्रोवाइड करा दूंगा, है ना। ध्वनिक सोनोरस किन्हें कहते हैं, उदाहरण दीजिएगा।
आयनिक यौगिकों के गलनांक उच्च क्यों होते हैं?
निम्नलिखित की संरचनाएं चित्रित कीजिए, एथेनोइक अम्ल, ब्रोमोपेंटेन। हाइड्रोकार्बन क्या है, उदाहरण देकर समझाइए। पाचक एंजाइमों के कार्य लिखना है। हमारे शरीर में वसा का पाचन कैसे होता है और यहाँ प्रक्रम कहाँ होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर दस को देखते हैं। अलैंगिक जनन किसे कहते हैं? कुछ पौधों को उगाने के लिए कायिक प्रवर्धन का उपयोग किया जाता है, क्यों? अनुवांशिक विभिन्नता है किसे कहते हैं? मेंडल का पृथक्करण का नियम आपको बताना है, ठीक है। दो मीटर फोकस दूरी वाले अवतल लेंस की क्षमता ज्ञात कीजिए। हीरे का अपवर्तनांक दो दशमलव चार दो है, इस कथन से का क्या अभिप्राय है? अवतल दर्पण की मुख्य फोकस की परिभाषा आपको बतानी है। परावर्तन के नियम आपको बताने हैं। चालक के प्रतिरोध को प्रभावित करने वाले दो कारकों के नाम बताइए, ठीक है। ओम के नियम को समझाइए, हो गया। इसके बाद में है यहां से फ्लेमिंग के वाम हस्त के नियम को लिखना है। फ्यूज तार क्या है, इसका उपयोग क्यों किया जाता है। अपवर्तनांक से आप क्या समझते हैं? गोली दर्पण की वक्रता त्रिज्या को परिभाषित करना है। पारिस्थितिकी क्या है, पारिस्थितिक तंत्र के प्रमुख घटक कौन कौन से हैं। आहार जाल या आहार श्रृंखला में अंतर बताइए। रासायनिक समीकरण से आप क्या समझते हैं, किसी संतुलित रासायनिक समीकरण का उदाहरण दीजिए। वियोजन।